किए के बाई कुछ से नंबर फाइव है पेज नंबर 148 पर एक्सरसाइजे 7.2 7.2 का पांचमा सवाल कह रहे हैं तर वेट वाई इन केजी सवाल को समय ना बढ़ेगा आपको वेट वाई इन केजी एंड एज एक्स इन एर्स यनि वाई को क्या माना है वेट और इसको ले किसमें रहें केजी में और एक्स को किसमें आपको क्या माना है एज और इसको किसमें ले रहें एर्स में ये दो बातें बता दी है of a person किसी शखस की expressed by the equation उसको इस equation से जाहिर किया गए y बराबर है 2x के y किसके बराबर है 2x के कहरें draw the age weight graph age weight का graph बनाना है किसका बनाना है age का और weight का एक तरफ आप ले लें age यहाँ age ले ले यह एक साल का हुआ person दो साल का तीन साल का चार साल का पांच छे साथ आठ नो दस दस value ले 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 ठीक है अच्छा जी यह यहाँ age लिया है जिसको x कह रहे है यह एक्स दर असल क्या है age है तो x एक्स पे इसको लट लिया और y क्या है weight है y एक्स पे क्या ले लेंगे weight अच्छा weight हमने इस तरह लिया एक kilo दो kilo तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा चीक है one two three केजी में और ये किस में है येर में है ठीक है तो एक kilo दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा एक साल दो साल तीन चार साल पांच साल छे साथ आठ नो दस कहरें कि y की value x से क्या है double है इसका क्या मतलब हुआ अगर मैं यहां चार्ड बनाऊ और उपर लिखो x की value और नीचे लिखो y की value तो क्या value आप बता सकते हैं तो अगर अगर당히 एक से अगर जादा तो ओर होगा अगर फान होगा तो यख क्या होगा च्या होगा आगर एक्स नीचे होगा थे होगा वाई आठ होगा, गर एक स्पांच होगा, वाई दस होगा, छे होगा, बारा होगा, साथ होगा, चौदा होगा क्योंकि एज के मुकाबले में वेट डबल है, यानि अगर एक साल का बच्चा होता है, तो उसका वेट दो किलो होता है दो साल का हो जाता है तो उसका फिर चार के लो जाता है तो तीन साल का हो जाता है तो ऐसे बता है इसको ग्राफ में जाहिर करना है एक पर क्या लिखो यह एक है इस पर य की वैलियु क्या होगी दो यह बात के लिए हो गई दो पर क्या वैलियु आएगी चार यह बात के लिए कर रोगी तीन पर क्या वेलियु आईगी छें यह बात क्यर हो गई है चार पर क्या वेलियु आठीग ए इक यह लिखा वा रहा है व्यास पांस अब धाजेंगे तो क्या होगा? बिल्कुल सीधी की चाहिए तो यह इसकी वैल्यू दो गई इस equation से निकली है. X1 माना तो Y2 आगया X2 माना य4 आगया X3 माना तो Y6 आगया पहले एक chart बनाया, चart बनाने के पाद थिर रमने क्या बना लिया? ग्राब बना लिए, उतारें ये सवाल ठीक है भई, पेज नंबर 149 पर छटा सवाल 7.2 का आईशा केंड ड्राइव अटू विलर कंटिनियूसली, आईशा जना मोटरसाइकल पर जा रही है और मुसलसल गाड़ी चला रही है एट दा स्पीड ऑफ 2 किलोमेटर पर आर इसकी जो स्पीड है वो 20 किलोमेटर पर आर है यहनी जो काटा है वो 20 पर एक घंटे में कितना जाएगी 20 किलोमेटर फिर अगले घंटे में कितना जाएगी 40 पर पहुंच जाएगी फिर अगले गंटे में कितना जाएगी ऐसे जा रही है हो ठीक है construct a distance time graph एक तो आपको distance time graph बनाना है सही है for this situation, इस situation के लिए throw the linear graph और उस linear graph से फिर ये दो सवालात हल करने है पहले हम graph बनाते है तो आईशा जो है वो उसकी जो speed है वो कितनी है 20 km और फासला वो कितना तेह कर रही है यह हमें नहीं पता और time एक घंटे में 20 आती है तो आप जानते हैं कि speed फासला और time में जो relationship पे वोई है V is equal to S upon T V is equal to S upon T तो S किसके बराबर होगा V into T के यह है वो गुनियादी फार्मूला जिससे क्या निकलेगी faster हमेशा उसकी V क्या है अगर आप 1 रखेंगे तो क्या जाएगा S अब यहां पर मैं value पुट कर रहा हूँ देखिए दरा गौर से दो चीज़े हैं मेरे पास एक क्या है T मैं रख रहा हूँ और उसे निकाल क्या रहा हूँ S T अगर 1 रखता हूँ तो S कितना निकलेगा 20 1 रखता हूँ तो यहां तो 20 आएगा ना लाजम जाएगा तो मैं इस V की जगा पर टायरिक क्या रख ज़ता हूँ 20 अगर 2 रखूंगा 40 2 गंटे में वो 40 किलोमेटर फासा ते इकलती 3 गंटों में 60 4 गंटों में 80 किलोमेटर फास गंटों में 100 6 गंटों में 120 7 गंटों में 140 8 गंटों में 107 ठीक है अब हमको इसका ग्राव बनाना है इसमें भी देखें माइनस की वैल्यू कोई नहीं है प्यादर इसको भी मैं ऐसी बना रहा हूँ यहां क्या लिखोंगा टाइन और यहां क्या लिखोंगा इस्टेंस अच्छा अब इसमें यह मसला है कि यह तो 122, 140 तक जा रहा है तो हम 120, 140 तक आँ जाएंगे तो हम क्या करते हैं इसको 20-20 लेके चलते हैं क्या लेके जलते हैं 20-20 यहां से यहां तक का एक खाना जो है, जो दस स्टोटे खाने हैं, वो उस पर क्या निशान डालते हैं, बीस, अगले पर क्या डालते हैं, चालिस, अगले पर क्या डालते हैं, साथ, समझनारी बात, फिर अगले पर क्या डालते हैं, एटी, 80 के बाद, 100, 100 के बाद, 120, 120 के बाद 140 140 के बाद 160 160 के बाद 180 180 के बाद 200 तो यहां क्या डालते हैं एक घंटा 2 3 4 5 6 7 8 9 10 तो यह घंटा 2 घंटे 3 4 5 6 7 8 9 10 अब बनाते हैं गिराब टाइम जब एक घंटा है तो फासला कितना ते हुआ है 20 जब 2 घंटे है तो फासला कितना ते हुआ है 40 3 घंटों में कितना ते हुआ है 60 सही है 4 घंटों में कितना ते हुआ है 80 5 घंटों में कितना ते हुआ है 100 6 घंटों में कितना ते हुआ है 120 7 घंटों में कितना ते हुआ है 140 ऐसे हमने बना के एक ऐसे लाइन बना दी ठीक है यह तो बन गया प्लाट अब नीचे सवाल दियें दो किताब में देखें ताइम टेकन बाई आईशा तू राइड हंड़ेड किलो मीटर हंड़ेड किलो मीटर पहुंचने के लिए उसने कितना टाइम लिया हंड़ेड किलो मीटर जी क्या सवाल है सवाल है कि सो किलो मीटर का टाइम बताओ तो आप बताएं सो किलो मीटर ये रहा ना सो किलो मीटर इसका टाइम क्या होगा पांच पहले सवाल का जवाब क्या होगा पाइव आवर यह आपने किस से निकाला है ग्राफ से जबाब निकाला है दूसरा सवाल क्या है? The total distance covered by Aisha in three hours तीन घंटो में उसे कितना फासला दे गिया है? तीन घंटो में उसे फासला दे गिया है? वो क्या है? यह साथ है तो दूसरा सवाल का जवाब क्या है? 60 किलो मीटर्स यह दो जवाब हो गए यह हमने कहां से निकाले गराब से निकाले उतार लीजिए इसे गराब के बनाएं